अगर ये जंगलराज नहीं है तो जनता का राज तो मुझे नहीं लगता ये है। मैं बार बार बोल रही हूँ, अंधकारमय आपका बिहार की नव सूचना हो गई थी उसी दिन जिस दिन ये नया गठबंधन की सरकार बनी थी। एंड एक महिला होने के नाते मैं ये ज़रूर बोल सकती हूँ कि दिन दहाड़े इतनी सारी घटनाएँ घट रही हैं, रात को मैंने कभी भी आप अपने आप को लेके कॉन्फिडेंट फील ही नहीं कर सकते हो कि कोई कैसे अचानक से गायब हो जाएगा, कहाँ से होता है, कोई ना कोई तो सपोर्ट कर रहा है। बिना किसी बहुत ही स्ट्रॉन्ग लीडरशिप के सपोर्ट के ये काम हो ही नहीं सकता है। सबसे बड़ी बात है, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, मैक्सिमम जो यूथ है वो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी चिराग पासवान के साथ ही है।
बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आठवीं बार शपथ ग्रहण किए हैं, तेजस्वी यादव दूसरी बार डिप्टी सीएम बने हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या बिहार में जंगलराज वापस आ गया है? ये तमाम सवाल हैं जो जनता जानना चाहती है। बात करेंगे लोक जनशक्ति रामविलास के प्रदेश प्रवक्ता देवयानी मित्रा हमारे साथ है। मैम, जिस तरीके से इन दिनों अपराधी अपने अपराध को अंजाम दे रहे हैं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिल्ली दौरे पर कैसे देख रही हैं?
ऑनेस्टली बताएं कि अभी जो बिहार की स्थिति है, ये आ, जिस दिन महागठबंधन की सरकार बनी थी, ये अंदाज़ा हम सबको हो गया था। मैं एज अ बिहार के you know as a क्या कहते हैं आपका जनता होने के नाते मैं बोल रही हूँ, not as a spokesperson. And एक महिला होने के नाते मैं ये ज़रूर बोल सकती हूँ कि दिन दहाड़े इतनी सारी घटनाएं घट रही हैं, रात को मैंने कभी भी आप अपने आप को लेके कॉन्फिडेंट फील ही नहीं कर सकते हो कि कुछ अच्छा होने वाला है या फिर कुछ अच्छा प्रगतिशील बिहार के तरफ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो ये तो एक अंधकारमय आपका बिहार की नव सूचना हो गई थी उसी दिन जिस दिन ये नया गठबंधन की सरकार बनी थी।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा जंगलराज नहीं जनता का राज है।
आपको ऐसा लगता है जनता का राज है? तो अगर उनका ये कहना है तो फिर ये जो अभी इतनी सारी घटनाएं घट रही हैं, कानून मंत्री जी फरार हो गए, या फिर अभी जो दिन दहाड़े बच्चे के ऊपर गोली चलाई गई, फिर कल परसों फिर कुछ हत्याएं हुई हैं, तो आज फिर आपका जो गया में जो एक बच्ची के साथ जो कांड हुआ है उसमें भी तो ये सब क्या है? अगर ये जंगलराज नहीं है तो जनता का राज तो मुझे नहीं लगता ये है। मैं बार बार बोल रही हूँ कि 2024-25 में हमारे ऑनरेबल सीएम देखेंगे असली जनता मॉडल, जब उनको पता चलेगा कि हमारे नए मुख्यमंत्री एक ऐसा नेता बनेंगे जो सोच विचार के साथ अपने बिहार को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहे हैं, वो और कोई नहीं, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी चिराग पासवान जी हैं।
राजद के एमएलसी हैं, वो काफ़ी दिनों से फरार चल रहे हैं, उन पे कार्रवाई की बात कही जा रही है, एसएसपी ने भी बयान दिया था, लेकिन अभी तक वो पकड़े नहीं गए हैं।
ये तो होना ही था। जिस दिन उनके ऊपर वारंट जारी हुई, उन्होंने कोई भी न्यूज़ मीडिया में अपने इंटरव्यू देने से मना कर दिया।
उसके बाद अचानक से उनकी तबादला हो गया दूसरे डिपार्टमेंट में, फिर पता चला कि उन्होंने इस्तीफ़ा दिया प्रेशर में आके, कि मजबूरी में आके, he knows and his party knows about it and suddenly is vanished. तो ये एक के बाद एक जो आंकड़े, जो एक के बाद एक जो one two three four five six के नतीजे आ रहे हैं, अब आप अचानक से देखिएगा कि वो ऐसे जगह पे आके खुद ही सरेंडर कर रहे हैं जहाँ पे वो ये बोल रहे हैं कि मुझे फंसाया गया था। You never know, because ये सारी चीज़ें पहले से ही तय थी, बट हाँ वही है कि धीरे धीरे चीज़ों को खोली जा रही है और देखिएगा उन्हीं के नेताओं के द्वारा उन्हीं को फिर से लोगों के सामने लेके आके वो खुद ही सरेंडर करेंगे और अगेन ये छवि बनाने की कोशिश करेंगे कि हम लोग जनता के लिए सोच रहे हैं।
तो क्या लगता है उन्हें बचाया जा रहा है क्योंकि अभी तक गिरफ्तारी नहीं हुई है, तो क्या उन्हें बचाया जा रहा है? क्योंकि
डेफिनेटली बचाया जा रहा है, अदरवाइज आप बताइए ना ऐसा कौन सा जगह है बिहार में जहाँ पे वो छुपे हैं और उनको नहीं पता, वो भी इतने अच्छे ओहदे पे मंत्री पद के शपथ ग्रहण के बाद कोई कैसे अचानक से गायब हो जाएगा? कहाँ से होता है? कोई ना कोई तो सपोर्ट कर रहा है, बिना किसी बहुत ही स्ट्रॉन्ग लीडरशिप के सपोर्ट के ये काम हो ही नहीं सकता है।
चिराग पासवान की बात कर लेते हैं, चिराग पासवान पर भी लगातार ये एलिगेशन लगते रहता है, चिराग पासवान हमेशा दिल्ली में प्रवास करते हैं, कैसे बिहार की राजनीति करेंगे?
सबसे बड़ी बात है, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, तुम अपना काम करते जाओ, बाकी दुनिया को जो देखना वो दिखेंगे। So we believed in that. और अगर ऐसी बात होती तो अभी आप देखिए मैक्सिमम जो यूथ है वो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी चिराग पासवान के साथ ही है, एंड दैट इज़ वाई ज़्यादातर यूथ जो है, युवा नेता जो है वो हमारे पार्टी के साथ जुड़ के काम कर रहे हैं। और अभी हमारा जो 22 से लेके 24 तक जो अभी राजगीर में जो बहुत विशाल एक आपके ट्रेनिंग सेंटर, क्या कहते हैं, ट्रेनिंग का आयोजन किया गया जो उनके पिताजी के टाइम पे हुआ करता था, उसमें आप लोग को बड़ी छवि देखने को मिलेगा। लोजपा रामविलास के सारे सीनियर लीडर्स, राष्ट्रीय जितने भी आपके नेता हैं, सारे लोग उसमें रहेंगे and definitely it will be led by हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी चिराग पासवान।
तो ये थी लोजपा रामविलास के प्रदेश प्रवक्ता देवयानी मित्रा, हमारे तमाम सवालों के जवाब दिए। इससे जुड़ी तमाम खबरें Live Bihar देगा। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।